तोड़े हिमाचल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है आईए नज़र डालते हैं आज की खास कबरों पर हिमाचल के सबसे बड़ी अस्पताल से चोरी हुई ECG मशीन दो दिन बाद ऐसे पकड़ा गया आरोपी कोरोना के बीच दसवी और बारवी की बोड परिक्षाएं शुरू पहले दिन आट पिद्यातियों के संक्रमित होने की सूचना कोरोना संक्रमित होने के बाद वीर भद्र सिंग चंडिगर शिफ्ट हिमाचल में पुरानी तिती से नियामित कर्मियों को नहीं मिलेगा जीपी एफ नमबर पच्चिस सो रुपए में खेतों को जंगल जानवरों से बचाएगी देसी तकनीक धर्मशाला मंडी में भाचपा और पालंपुर में कॉंग्रेस के चुनेगए मेर डिप्ती मेर कार खटे में गिरने से पांच सवाद डूबे दादी पोती का शब बरामत और इसी के साथ आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज तुड़े हिमाचल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंड बॉक्स में जैहन लिखकर हमें अपना सपोर्ट भी करें चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला विस्तार से हिमाचल में कोरोना के 619 मामले सामने आए वहीं 407 कोरोना संक्रा में ठीक हुए 14 लोगों की जान गई इसमें कांगणा में 6, मंडिव शिमला में 3, 3 और उना में 2 की जान गई कांगणा में मनियारा पालंपूर के 65 वर्षिय व्यक्ती भरूली जॉला मुखी की 46 वर्षिय महिला और पनियाल उना की 57 साल की महिला ने दम तोड़ा शिमला में 70 वर्षिय महिला 52 और 38 वर्षिय पुरुष की जान गई उना में 73 और 78 साल के बुजर्ग नियंतिम सांसली हिमाचल में कुलांकडा 71,394 पहुच गया अभी 6,279 एक्टिव केस हैं अब तक 63,966 लोग ठीक हो चुके हैं कोरोना डेथ का आकड़ा 1,125 पहुच गया कांग्रा में 148, सोलन में 104, शिमला में 74, उना में 70, मंडी में 69, हमीरपूर में 44, कुल्लू में 38, सिर्मौर में 32, बिलासपूर में 22, चंबा में 15, लखुलिस पिती में 9, वकिन नौर में 4 माम ले आए कांग्रा के 119, उना के 55, शिमला के 54, सोलन के 45, अमीरपूर के 41, बिलासपूर के 35, मंडी के 24, कुल्लू के 17, सिर्मौर के 9, वकिन चंबा के 8 ठीक हुए हिमाचा के सबसे बड़ी अस्पताल से चोरी हुई ECG मशीन, दो दिन बाद ऐसे पकड़ा गया आरोपी हिमाचा प्रदेश के सबसे बड़ी अस्पताल, IGMC में चोरियों का सिसला थमने का नाम नहीं ले रहा, यहां आए दिन चोरियां हो रही है हैरानी की बात यह है कि आपात कालीन वार्ट से ECG मशीन ही शातिर चोरी चोर करके ले गए इस चोरी के वार्दात से IGMC में हलकम पंच गया, हाला कि मशीन की चोरी करने के दो दिन बाद शातिर को पकड़ लिया और अब मशीन भी बरामत कर ली गई बताया जा रहा है कि आपात कालीन में जिस रूम में ECG होते हैं वहाँ पर ECG करने वाला कर्मचारी किसी काम से बाहर निकल गया था तबी शातिर वहाँ पर से मशीन को उठा कर ले गया, IGMC प्रशासन को जब मशीन के चोरी होने की सूचना दी गई तो प्रशासन ने तुरन CCTV फोटेज को खंगाला और शातिर जोर का पता लगाया कोरोना के बीच दसवी और बारवी की बोर्ट परिक्षाएं शुरू, पहले दिन आठ विद्यार्तियों के संक्रमित होने की सूचना कोरोना के बीच दसवी और बारवी की परिक्षाएं मंगलवार से शुरू हो गई, स्कूल शिक्षा बोर्ट द्वारा परिक्षाव के संचालन के लिए प्रबंध किये गए हमाचल में पुरानी तीथी से नियमित कर्मियों को नहीं मिलेगा जीपी एफ नंबर, पुरानी तीथी से नियमित होने वाले कर्मचारियों को जीपी एफ नंबर नहीं मिलेगा इस बारे में महालेखाकार कार्याले ने इस्थिती इसपष्ट की जिसके बाद राजय सरकार के वित्त विभाग ने इस संबंध में सभी प्रशास्निक सचिवों और विभाग के अध्यक्षों को ये निर्देश जारी कर दिये हिमाचल सरकार के वित्त विभाग ने इस बारे में महालेखाकार कार्याले से सपष्टी करण मांगा था इसे राजय लोक निर्मान विभाग और आई पी एच विभाग के वर्क शार्ज करमचारियों को पिछली तिथी से नियमित करने के मामले में मांगा गया इन करमचारियों की ओर से पुरानी नियमित करन टिथी से ही जीपी एफ नंबर और इसकी सदस्यता मांगी जा रही थी जबकि पिछली तमाम अबधी में उनका नियमित रूप से जीपी एफ नहीं काटा गया था इन्हें 15 माई 2003 के पहले नियमित करन का लाब दिया गया था अगर इस दोरान किसी अन्य विभाग और सरकारी उप्रम के करमचारियों को भी इस तरह से नियमित करन का लाब दिया गया तो उन्हें भी इस जीपी अफ नंबर या इसकी सदस्यता का आवंटन नहीं किया जाएगा 25 रुपे में खेतों को जंगल जानवरों से बचाएगी देसी तक्नीक हिमाचर प्रदेश के मंडी जिले के सराज के प्रगतशील किसान ने खेतों को जंगली जानवरों से बचाने के लिए 25 के लागत से धमाका बॉक्स की देसी तक्नीक तैयार की इस तक्नीक से किसानों को खेतों में ठीकरी पहरा देने की जरूरत नहीं किसान घर बैटे खेतों में धमाका करके जंगली जानवरों को भगा पाएंगे किसान ने इस तक्नीक को इव स्पोर्ट का नाम दिया इसमें एक जिब्बे को इलेक्ट्रिकल तारों को एलिमेंट के माध्यम से जोड़ा गया 750 मीटर दूर तारों को घर से खेतों तक बिचाया गया जैसे ही खेतों में जंगली जानवरों की हरकत की सूचना मिलेगी किसान घर बैटे स्विच ओन करके एलिमेंट से सुथली बम का सुलगा देगा जिससे जोड़दार धमाका होगा धर्मशाला मंडी में भाजपा और पालंपुर में कॉंग्रेस के चुने गये मेर डिप्टी मेर चार नगन निग्मों के साथ अप्रेल को हुए चुनाओ और नतीजे घोशित होने के बाद तीन नगन निग्मों को मेर और डिप्टी मेर मिल गए जबकि 16 नगर निगम में एक दो दिन के भीतर फैसला हो जाएगा इमंगलवार को धर्मशाला और मंडे नगर निगम में भाचपा के मेर और डिप्टी मेर चुने गए जबकि पालंपूर नगर निगम में बहुमत प्राप कॉंग्रेस को कमान मिली धर्मशाला में 17 में 8 पार्षद जीतने के बाद पूर्ण बहुमत से एक कदम दूर खड़ी भाचपा को आखिरकार निर्दलिय पार्षदों का समर्थन मिलने से यहाँ पूर्व डिप्टी मेर और मैक लोट गंज से पार्षद बने ओंका नहरिया को निर्विरोध मेर चुल लिया गया यहाँ उनके सामने कॉंग्रेस का कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं था कोरमपूरा ना होने से सोलन नगर निगम में नहीं चुने मेर डिप्टी मेर कॉंग्रेस ने किया हंगामा नगर निगम सोलन में बहुमत होने के बावजूद कोरमपूरा ना होने से मेर और डिप्टी मेर नहीं चुन सकी मंगलवार को नगर निगम कार्याले में अत्रिक्त उपायुक्त अनुराग चंद्र शर्मा ने कॉंग्रेस के नौ पारशदों को शपत दिलाई शपत समारों में भाच्वा सभी साथ पारशदों के ना पहुशने पर कॉंग्रेस की बीच चर्चा बनी रही मेरवार डिप्टी मेर बनाने के लिए 12 पारशदों को कोरम पूरा के लिए बैठको का दौट जारी है आप 16 अप्रेल को 6 पारशदों को शपत दिलाई जाएगी वही नगर निगम कार्याले में कॉंग्रेस द्वारा शपत का प्रोटोकॉल तोड़ने पर ADC अनुराग चंदर शर्मा कारिक्रम छोड़कर अपने कार्याले रवाना हो गए जिसके चलते कॉंग्रेस नेताओं ने शपत समारों में ADC के खिलाफ हंगामा शुरू कर दिया इसमें भाजप्रा का कोई भी पारशद नहीं पहुचा वहीं करीब 12 बचकर 15 मिनट पर कॉंग्रेस नेताओं पारशदों की शपत पर ADC ने रोक लगा दी वा कारिक्रम को छोड़ सचिवाले के लिए रवाना हो गए जिसके बाद कॉंग्रेस नेता राजेंदर राणा विधायक धनी राम शांडे सहिद पारशदों ने कार्याले में बैटकर ADC का विरोश शुरू कर दिया कार खड़ में गेनने से पांस सवार डूबे दादी पोती का शव बरामत हिमाचा पिदेश के मंडी जिले के सुंदर नगर उपमंडल की दुर्गम ग्राम पंचायर सोजा के सरूर गाउं के निकट मंगलवार अपराहन चार बजे एक कार करीब 400 पीट गहरी धांक में लोड़कने से सौल खड़ में जागिरी इस साथ से में कार में सवार पांच लोग खड़ में बह गए कार में सवार चार लोग एक ही परिवार के सदस्य हैं इनमें दादी प्रेमा दिवी और चार साल की पोती परी का शव बरामत कर लिया गया जबके म्रतका का बेटा सुरेंद्र कुमार पोते मोहिक कुमार के अला पुखता इंतिजाम प्रशासन और सरकार को देना होगा जवाब बीते दिनों एक दर्दनाग घटना सामने आई जिस पर हिमाचर प्रदेश कॉंग्रेस के सोशल मीडिया विभाग के चियर्मेन अभिशेक राधित परिवार से भेट करने पहुचे इस सारे प्रखर में जो सामने आया कि कहीं न कहीं जनता में भारी रोश है और जनता का कहना है और प्रशासन वा सरकार पर इज़ाम भी कि यदि थोड़े से भी जिम्मेदार होते तो शायद आज ही माचल की ये बेटी जीवित होती लेकिन प्रशासन के नाकामी कहीं अला परवाही की एक बेटी ने अपनी जान गवा दी राणा ने साफतोर पर अपनी बात रखते हुए कहा कि हमारी समवेदनाय पूरी तरह से परिवार के साथ है और मैं सभी से अपील करता हूँ कि इसे राजनीती से जोड़ करना देखा जाए अपितु वर्तमा सरकार को चाहिए कि इस मुद्धे पर खाग ध्यान दे एवं बिटिया को इनसाफ दिलाए हमारी सुन्दर देव भूमी हिमाचल समस्त भारत में संस्क्रती की मिसाल है एवं हमारे बुजर्ग इस प्रदेश की एक अच्छी छवी छोड़ कर गए है जिसे बनाए रखना हम सब का करतव्वे है हिमाचल में बारिश बर्बारी के आसार दो दिन ओलव रश्टी का लड़ हिमाचल प्रदेश में 18 अप्रेल तक मौसम खराब रहने का पूर वानुमान है मौसम विज्ञान केंदर शिमला ने 13 से 18 अप्रेल तक मध्य व उच्छ परवतिय कुछ भागों में बारिश बर्बारी के आसार जताए वहीं मैदानी वा निशले भागों में 15 से 17 अप्रेल तक बारिश की संभावना है मैदानी वा मध्यम उचाई वाले भागों में 16 और 17 अप्रेल को उलव रश्टी वा अंधर का यलो अलट जारी किया गया उना बिलासपूर हमिर्पूर चंबा कांगरा मंडी शिमला के लिए यलो अलट जारी किया गया है तो ये थी आपके राजे हिमाचल से जुड़ी हुई आज की ताज़तरीन खबरे अगर आप भी हिमाचल प्रदेश से जुड़ी हुई ऐसी ही खबरे देखना चाहते हैं तो प्लीज तुड़े हिमाचल को जरूर सब्सक्राइब करें और लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें